Hello everyone, welcome back to our channel. आज हमारे बीच मौजूद हैं Rajwant Singh mohali सर, जो कि एक लेखक, एक चिंतक, एक समाज सेवक और property एक्सपर्ट हैं। Sir, welcome to our channel.
Thank you.
तो जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि दो बहुत बड़े यूट्यूबर्स के बीच में कुछ controversy चल रही है, तो उस बारे में आज हम सर से बात करेंगे। तो सर, मेरा पहला क्वेश्चन आपसे ये रहेगा कि जो ये सोशल मीडिया पर ये विवाद चल रहा है Vivek bindra सर और sandeep maheshwari सर का, ये क्या है?
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि 11 दिसंबर 2023 को sandeep maheshwari सर का शो चल रहा था और उस समय एक लड़का खड़ा होके बोलता है कि मैंने इंडिया के बहुत बड़े यूट्यूबर से कोई कोर्स ख़रीदा था और वो कोर्स किसी काम का नहीं, तो उसके बदले में मैंने उस बंदे को पचास हज़ार रुपया दिया। और फिर एक लड़का खड़ा होकर कहता है जी मैंने पैंतीस हज़ार रुपया दिया। तो वो उन्होंने जो आगे बताया कि उनके जो कोर्स हैं एक लाख दस लाख रुपए तक भी कोर्स है।
जो मैं एक्चुअली में आया था इस पर्पज़ को, जो, जो मैं देख कर आया था वहाँ पर कि मेरे को ये मिल जाएगा, मतलब बिजनेस सीखने को मिल जाएगा, और मेरी एक्सपेक्टेशन थी उसको लेकर, एनरोल जो कोर्स को लेकर, वो एक्चुअली में कुछ भी नहीं था उसमें, सब फेक था सब।
कितने पैसे दिए आपने वहां पर?
और पचास हज़ार दिए थे सर मैंने।
पचास हजार रुपए?
जी सर।
मैंने यूजुअली जो देखा है यूट्यूबर्स वगैरह जो करते हैं वो तो दो चार पांच हजार रुपए का होता है।
हाँ। हाँ, लेकिन वो काफ़ी बड़े यूट्यूबर हैं सर, काफ़ी बड़े।
इंडिया के हैं बाहर के हैं?
नहीं सर, इंडिया के सबसे मतलब काफ़ी नाम है उनका यूट्यूबर में।
उनका कोई कोर्स आपने लिया जिसके लिए आपने पचास हजार रुपए दिए।
हाँ। बिल्कुल।
अब इसमें दिक्कत क्या है?
इसमें दिक्कत ये आ रही है ना, जो कोर्स जि-, जिस तरह से उन्होंने बनाया था, जिस तरह से उन्होंने मार्केटिंग करी थी कि ये कोर्स में आपको ये बिज़नेस की ये लर्निंग मिल जाएगी, ये बिज़नेस सीख लोगे इस तरीके से आप, मतलब उन्होंने चाहते कि बिज़नेस यहाँ से पक्का बिजनेसमैन बन जाओगे ऐसा करके कि यहाँ अगर आ गए तो बिजनेसमैन ही बनोगे आप, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं, वहाँ वो सेल्समैन बना रहे हैं, मोटिवेशन देकर वो देकर वो माइंड डाइवर्ट कर देते हैं कि आप यहाँ पर आ जाओ तो बिज़नेस तो सीख ही जाओगे। और बिज़नेस की जगह पता क्या होता है वहाँ पर, वो ऐसा कर देते हैं कि उनका प्रोडक्ट सेल करो आप, उनके प्रोडक्ट सेल करो बस, और कुछ नहीं हो रहा।
आप ये कह रहे हो कि आपने वो कोर्स लिया जिसको लेने के बाद में आपको समझ आया है कि इसमें कोई दम नहीं है, लेकिन अब उन्होंने ये कहा आपको कि अब इस कोर्स को आगे बेचो तो आपको इतने पैसे मिलेंगे।
हाँ। कुछ, कुछ दम नहीं है। हाँ। हम्म, इतने पैसे मिल जाएंगे।
तो मतलब आप ये कहना चाह रहे हो कि आपको समझ आ गया कोर्स लेने के बाद कि आप बेवकूफ बन गए हो, अब औरों को बेवकूफ बनाओ तो पैसा आएगा।
हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सर होता वहाँ ये है कि वो चाहते हैं कस्टमर को झांसे में लो किसी भी तरह से।
आपको कैसे पता ये बात? आप, आप किस बेस पे बोल रहे हो?
सर मैं ज्वाइन किया मैंने।
आपने कितने पैसे दिए?
मैंने दिए थे पैंतीस हज़ार।
तो इन्होंने पैंतीस दिए, आपने पचास दिए, मतलब?
मतलब बहुत सारे नहीं नहीं बहुत सारे लेवल के हैं।
मैंने करंट मतलब बहुत सारे अलग कोर्सेज हैं उसमें।
लाख तक लाख तक भी जाते हैं लाख तक
अच्छा, बहुत सारे अलग-अलग कोर्सेज हैं।
मतलब स्टार्टिंग जो है
भी जाते हैं।
अच्छा, लाख रुपए भी ले लेते हैं वो।
हाँ, लाख क्या सर, दस लाख तक भी है।
दस लाख रुपए में मिलता क्या है? जैसे मैंने दस लाख रुपए दिए तो मुझे क्या मिलेगा?
टिकट, टिकट उसमें आपको मतलब ट्रेनिंग मिलेगी।
सर फुद्दू से बिजनेस से ट्रे, ट्रेनिंग देते हैं फुद्दू से बिल्कुल। किसी वाई वाहियात है एकदम बिल्कुल।
तो कहीं भी Vivek bindra का नाम नहीं आया।
ये बात हुई और vivek bindra ने इसके ऊपर रिएक्शन कर दिया, मतलब उन्होंने किसी तरीके से इनके ऊपर दबाव बनाना शुरू कर दिया कि आप वीडियो डिलीट कर दो। तो ये सबसे मतलब जो ख़राब बात ये रही कि जब आपका नाम ही नहीं लिया तो आपने उनके ऊपर डाउट क्यों किया? जब आपका नाम आता तो ठीक था। हाँ, उसके बाद लड़ाई में सारी बातें मतलब vivek bindra का नाम लेके ही करी है sandeep maheshwari ने। तो ये ज़रूरी था कि वो बंदा पहले ऑब्जर्व करता कि किसका नाम आ रहा है किसका नहीं। हो सकता है यदि बात ही ना करते तो बात दब ही जाती। अब रहा इसके ऊपर विवाद क्या है, विवाद ये है कि vivek bindra ने अपना बड़ा बिजनेस मॉडल बनाया है, एक ibc, एक पता नहीं क्या क्या है क्या नहीं है। पैसा बहुत ज़्यादा, बहुत हैवी चार्ज कर रहा है। बहुत पैसा बहुत हैवी चार्ज करने के बाद जो बात हजम होने वाली नहीं है वो ये बात है कि मैं आपको 10 लाख रुपए महीना कमाने के योग्य बनाऊंगा।
गारंटी दे रहा हूं, दस लाख रुपए महीना पे आप पहुंचेंगे, नहीं पहुंचे तो मेरे पास आके पैसा वापस मांग लेना।
ये बात हजम ही नहीं होती। मैं भी 12 साल से real estate की ट्रेनिंग दे रहा हूँ और 31 साल से इस प्रोफेशन में हूँ। ये प्रोफेशन real estate का प्रोफेशन जो सबसे हाईली पेड प्रोफेशन माना जाता है, हम भी इसमें 10 लाख की गारंटी नहीं दे सकते। तो वो पता नहीं किस एंगल से उनके दिमाग में है कि मैं 10 लाख रुपया महीना आपको कमा के दूंगा, नहीं तो उसका पैसा वापस करूंगा। तो यह जो vivek bindra क्लेम कर रहा है यही गलत है, 100% ये गलत है। दूसरे नंबर पर मैं ये समझता हूँ कि इंडिया की जनता है, इसने कभी भी किसी चीज़ के ऊपर चिंतन मंथन नहीं करना। जो इनको पीछे लगा, लगा लिया जिसने, उसी के पीछे चल लग जाएंगे। 1981 में सरहंद में एक तिलकराज नाम की का बंदा आया था जो 45 दिन में पैसा डबल करके देने की बात करता था और लोगों ने उसके पास पैसा जमा कराना शुरू कर दिया। पहले पहले तो वो 45 दिन में डबल करके देता रहा। तो मेरी उम्र तब 19 साल थी, तो मैं ये कहता था कि ये 100% फ्रॉड है, 45 दिन में कोई पैरामीटर नहीं है जो आपको पैसा डबल करके दे सके। तो वो लोग भागे। लोगों ने अपने आभूषण बेच के, मतलब जो उसके उनके गहने थे वो बेच के, कोई property बेच के, कोई चीज़ उधार पकड़ के उसको तिलकराज को पैसे दे दिए और फिर डूबने के बाद वो दहाड़े मार मार के रोए। उसी तरीके से ये vivek bindra के पीछे लगे कि ये 10 लाख रुपया महीना कमा लेंगे जी, ये कर लेंगे। ब-, रिश्तेदारों ने प्रेशर बनाना शुरू कर दिया। जो ibc थे वो अपने जो सर्कल वाले बंदे थे उनके ऊपर उन्होंने प्रेशर बनाना शुरू कर दिया, उनको मोटिवेट करना शुरू कर दिया कि ये 10 लाख रुपए महीना आप कमा सकते हो। अब 10 लाख रुपए महीना कमाना किसको नहीं अच्छा लगता।
तो आप या तो पचास साठ हजार रुपए वापस ले जाइए या लाखों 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 रुपए हर महीने कमा लीजिए, दोनों में से कुछ भी कर लीजिए।
भाई अगर मैं आपको पैसा कमाने के लायक नहीं बना सका तो मेरे को क्या क्या हक बनता है आपसे पैसे लेने का? हंड्रेड परसेंट कैशबैक गारंटी, यानी कि कुछ और खरीदना चाहे अपग्रेड, लोएस्ट प्राइस गारंटी, ये कौन दे सकता है? कोई नहीं दे सकता है। इसलिए हमने ये खुल के दिया है, आपके तो रिस्क को खत्म कर दिया ना।
अब बात यह है कि जब आपका कोर्स सही आदमी के पास नहीं जाएगा तो वो काम नहीं करता। बाईस साल, उन्नीस साल का लड़का, बीस साल का लड़का जिसको आप दस लाख रुपए महीने की गारंटी दे रहे हो, वो किस बेस के ऊपर दे रहे हो? ये गारंटी ही गलत है। और यदि गारंटी दे दी, गारंटी दे दी तो पैसा, मतलब वो पैसा नहीं कमा सके तो पैसा वापस करना उनका बनता है। जबकि आप बार बार स्टेज पर खड़े बोल रहे हो कि मैं पैसा वापस करूंगा, तो पैसा वापस हो जाता तो ये controversy ना होती। सो मैं ये समझता हूँ sandeep maheshwari एक अलग तरीके से काम कर रहे हैं। उन्होंने आज तक, मैंने एक वीडियो बनाई थी, sandeep maheshwari एक संत है, आ, मतलब ये, ये बीस पच्चीस दिन पहले मेरा ख्याल बना दी थी इनके controversy से पहले, क्योंकि उसने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं पाँच करोड़ रुपए महीना Youtube से कमा सकता हूँ और मैं नहीं कमाता। मतलब उसको पैसा जो है उसको झुका नहीं सका, मतलब वो पैसे के ऊपर उसके जो इमोशंस हैं कंट्रोल में है। तो vivek bindra के जो इमोशंस हैं पैसे को लेके, इसके कंट्रोल में नहीं। ये पता नहीं इसने सिकंदर की तरह कैसे पूरी दुनिया जीतनी है इसने कि ये मैं पाँच हज़ार एम्प्लाई है मेरे पास, एक सौ पच्चीस ऑफिस हैं, इंटरनेशनल बिजनेस मॉडल है इसका, ये पता नहीं मतलब कितने गिनीज बुक, बुक में रिकॉर्ड दर्ज करवा के बैठा है या और करवाना चाहता है, क्या है। डॉक्टर अपने सामने डॉक्टर की डिग्री लगाई है, उसके ऊपर भी सवाल उठने शुरू हो गए हैं। मेरा सिंपल यही कहना है कि vivek bindra को संयम से काम लेना चाहिए था। यदि वो संयम से काम लेते तो डेफिनेटली शायद ये बात ना आती, डेफिनेटली ये बात आगे ना आती और ये बात दब जाती तो काम खत्म हो जाता। अब एक स्कूल में मतलब कोई, कोई आदमी को कह रहा है कि मैंने चोरी नहीं की, मैंने चोरी नहीं की, तो भाई तुमने चोरी नहीं की तो तुम्हें बोलने की क्या ज़रूरत है? जब तुमने चोरी नहीं की तो चुप कर शांति से बैठो ना। जे जिस बंदे ने, फिर वो बात आती है चोर की दाढ़ी में तिनका, जब चोर की दाढ़ी में तिनका आ गया तो ये ऐसे बंदे आगे सामने, तो ऐसे बंदे आने के बाद ये एक से एक उस विवाद है वो बढ़ता ही चला गया।
जी सर, तो इस विवाद में आपको क्या लगता है कौन सही है और कौन गलत है?
देखो, यदि तो सिंपल बात मैं ये कहूँ कि विवेक, जो vivek bindra है, vivek bindra मनी माइंडेड तो है, इसमें कोई शक नहीं है। और सही गलत की बात रही जो, अ, sandeep maheshwari है, वो पैसे का लालच नहीं है। हाँ ठीक है, ये vivek bindra ने कहा जी वो छत्तीस लाख रुपए चार्ज कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, वो ठीक है, वो कर रहा है, ऊपरले लेवल से कर रहा है, उसकी शिकायत कोई नहीं। चोर वही जो पकड़ा जाए। अब तुम्हारी शिकायत हो गई है, तुम पकड़े गए, तो तुम्हें तुम्हारे ऊपर लोगों ने उंगली शुरू कर दी। और यदि sandeep maheshwari कल को उसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन होगा तो लोग उधर चले जाएंगे, क्योंकि लोगों का तो ऐसे ही सिस्टम रहता है। सो जो कौन गलत है कौन सही है, तो इसमें तो मैं ये जो व्यूअर्स हैं हमने, हमारे दर्शक हैं, मैं उन्हीं के ऊपर छोड़ता हूँ कि दोस्तों आपसे मेरी, मेरा निवेदन है कि आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि कौन इनमें गलत है कौन इसमें ठीक है। यदि आप कमेंट बॉक्स में कर दोगे तो डेफिनेटली, क्योंकि पब्लिक राय जो होती है वो सबसे ब-, बढ़िया राय मानी जाती है। आपकी राय क्या है आप ही कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताओ।
और सर आपके अकॉर्डिंग ये विवाद सुलझ कैसे सकता है?
देखो ये दोनों ही मेरे हिसाब से लीजेंड है, दोनों टॉप के यूट्यूबर हैं इंडिया में, इनका बहुत बड़ा नाम है। इनको यहाँ तो इस लेवल तक आना ही नहीं चाहिए था। अब लोग vivek bindra पर उंगली उठा रहे हैं कि ये लोगों के, लोगों के बिजनेस को कैसे मैनेज करता होगा, जो इतनी सी बात को मैनेज नहीं कर पाया, और ऊपर से उसकी वाइफ के साथ, अ, मारपीट की वीडियो और वायरल होगी।
इस मामले से संबंधित vivek bindra का पत्नी के साथ झगड़ा करते हुए एक वीडियो भी सामने आया है। इस वीडियो में दिख रहा है कि वो अपनी सोसाइटी के मेन गेट पर अपनी पत्नी के साथ जबरदस्ती कर रहे हैं। वहीं इसके बाद एक वीडियो और वायरल हुआ जिसमें पत्नी अपने ऊपर हुई हिंसा के बारे में विस्तार से बता रही हैं।
अब जो बंदा अपने घर को ही सेटल नहीं कर पा रहा, घर को ही, अ, सही दिशा नहीं दे पा रहा, वो लोगों को कैसे दिशा देगा? तो वो उसकी वाइफ के साथ जो हुआ, मतलब ये बातें मतलब लोगों ने उंगली उठानी शुरू कर दी कि जो आदमी अपने घर की डायरेक्शन सही नहीं कर सकता वो लोगों को डायरेक्शन देता घूम रहा है। सो मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं दोनों में उम्र में बड़ा हूँ भाई, किसी की मदद लो, मेरी मदद लो, बैठ के बातें क्लियर कर लो। यदि vivek bindra स्कैम करते पाए गए, स्कैम हो गया, साबित हो गया, तो vivek bindra के लिए मुश्किलें बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। सो दोस्तों मैं आपको भी ये कहता हूँ कि आपने कल को किसी को पैसा देना है, उसकी रेपुटेशन देख लो, उसका प्रोडक्ट देख लो, उसका और देख, क्योंकि जब आप पैसा दे देते हो दोबारा पैसा लेना बहुत मुश्किल।
जी सर, तो हमारे साथ ये विचार साझे करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। अगर आप भी सर से कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं या कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में हमें वो क्वेश्चन लिख सकते हैं और उस क्वेश्चन का आंसर लेके बहुत ही जल्द हम आपके सामने हाजिर होंगे। Thank you.